हाँ? नहीं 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 बाबा नहीं, तेरे पे भरोसा नहीं है मेरे।
अरे मेरे को तो बचपन से ही इस पे भरोसा।
सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए फेक ट्वीट का इस्तेमाल करके वायरल मीम्स किस तरीके से बनाते हैं ये सिखाने वाले हैं, जैसा कि अभी भी आपने देखा था। सो गाइस, इस तरीके के जो रील्स हैं इंस्टाग्राम पर बहुत ज्यादा वायरल होती हैं एंड इनको लोग अपनी स्टोरी पर लगाते हैं जिससे आपको व्यूज ज्यादा मिलते हैं। तो इन्हें बनाना किस तरीके से है, बहुत ही आसान तरीका आपको सिखाने वाले हैं। तो भाई पूरी वीडियो को देखना एंड आप भी इस तरीके की एक पेज क्रिएट कर सकते हो और रील्स बना सकते हो एंड अपने पेज को ग्रो कर सकते हो एंड रील वायरल कर सकते हो। ठीक है, तो बनाने किस तरीके से आइए देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें चलना पड़ेगा मोबाइल फोन की स्क्रीन पर, चलिए चलते हैं।
यहाँ पर फाइनली से हम लोग आ चुके हैं हमारे फ़ोन की होम स्क्रीन पर। तो आज की इस वाली वीडियो को शुरू करने से पहले एक ही बात कहूँगा, जो भी भाई लोग हमारे Telegram Channel पर अभी तक नए हैं तो पहले Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जल्दी हमारे Telegram Channel पर एक हज़ार सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। तो जल्दी जाइए और Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर हम लोग फ़ोन में बैक आ गए हैं। आज की इस वाली वीडियो को बनाने के लिए आपको तीन एप्लीकेशन की आवश्यकता होने वाली है। तो कौन सी वो तीन एप्लीकेशन है पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। तो यहाँ पर पहली एप्लीकेशन है हमारी fake tweet post creator, second application है B N, and third application यहाँ पर आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिससे कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं इंस्टाग्राम की रील्स को, या फिर आप सिंपली से जाकर गूगल से भी यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो इन तीन एप्लीकेशन की यहाँ पर आवश्यकता होने वाली है। तो आगे आज की इस वाली वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर फाइनली से मैंने अपना इंस्टाग्राम ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले आप लोगों को वायरल साउंड, जो भी अभी इंस्टाग्राम पर रील्स वायरल हो रही हैं, जिस साउंड पर इंस्टाग्राम रील वायरल हो रही हैं, पहले आप लोगों को उनको सिंपली से अपने इंस्टाग्राम में सेव कर लेना है, जिससे कि आप उन्हीं के ऊपर मीम्स बना सकें, जिससे कि आपका इंस्टाग्राम पेज और तेज़ी से वायरल हो सके। तो यहाँ पर मैंने कुछ ऑडियो सेव कर रखी है, तो पहले मैं आपको ये ऑडियो सुनाने जा रहा हूँ। ज़्यादा हंसना मत क्योंकि बहुत ही ज़्यादा फनी है ये।
मैं छक्का बनना चाहता हूँ। शादियों में
सो गाइज, आपने ये सुन ही लिया होगा और आपके चेहरे पे स्माइल भी आ गई होगी। तो सिंपली से क्या करना है, आपको यहाँ पर पहले इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारी रील्स देखने को मिल जाएंगी।
मैं छक्का बनना चाहता हूँ।
तो यहाँ पर जो भी वायरल रील है सिंपली से आपको उस पर क्लिक कर देना है, थ्री डॉट पर जाना है, कॉपी लिंक करना है और यहाँ पर सिंपली से आपको इस वीडियो को इंस्टॉल कर लेना है।
मैं छक्का बनना चाहता हूँ। शादियों में ताली पीट पीट कर।
तो यहाँ पर हमारी सेकंड थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, यहाँ से मैं इसको सिंपली से डाउनलोड कर लेता हूँ। वीडियो को डाउनलोड कर लेने के बाद यहाँ पर आप लोगों को second application fake tweet application को यहाँ पर ओपन कर लेना है। जब तक ये एप्लीकेशन ओपन हो रही है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसे हमारी फेक ट्वीट एप्लीकेशन ओपन हो गई है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक क्रिएट ट्वीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो कुछ भाई लोगों के में इस समय डार्क मोड ओपन होगा, तो सिंपली से आपको वाइट मोड को ओपन कर लेना है। इसको ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर आपको इसकी रीट्वीट को कैंसिल कर देना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन फोटो ऐड का मिल जाएगा, तो सिंपली से आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप कोई भी अट्रैक्टिव फोटो लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपने चैनल का लोगो लगा देते हैं। फोटो को ऐड कर लेने के बाद यहाँ पर आपको एक नेम का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको अपना नेम टाइप कर देना है जिस भी अकाउंट पर आप ये वीडियो डालना चाहते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आपको एक डन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक यूज़र नेम का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर यूज़र नेम पर जाना है और यहाँ पर भी आप अपना यूज़र नेम टाइप कर लीजिए, yt tech pankaj. यहाँ पर डन वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मीम्स निकले हैं। आप जितने फ़नी मीम्स लिखेंगे आपकी वीडियो उतनी ज़्यादा वायरल हो सकती है। तो ये मीम्स आप चाहें तो गूगल से ले लीजिए या फिर हमारे टेलीग्राम पर मैं दे दूंगा आपको पाँच छः जोक्स, जिससे कि आप बढ़िया बढ़िया मीम्स बना सकें। तो पहले यहाँ पर मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ इसको। तो सिंपली से यहाँ पर मैंने टेक्स्ट टाइप कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने सेकंड आंसर के लिए यहाँ पर जगह दे रखी है। तो यहाँ पर आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और सिंपली से आपको इसको सेव कर लेना है। ये सिंपली से आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। उसके बाद सिंपली से आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको third application B N application को ओपन कर लेना है। जब तक ये एप्लीकेशन ओपन हो रही है वीडियो को लाइक कर सकते हैं, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत अधिक मेहनत लगती है, तो ज़रूर से लाइक कर देना। तो सिंपली से बी एन एप्लीकेशन ओपन हो गई है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है कि न्यू प्रोजेक्ट पे ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कोई भी सिंपली एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पर आपको इनके लोगों को सिंपली से डिलीट कर देना है। प्लस वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर आप लोगों को एक मटेरियल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना और वाइट वाले को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमने जो फर्स्ट फोटो लिया था इसको भी सिंपली से डिलीट कर देना है। तो यहाँ पर आप लोगों को बाद में एक ओरिजिनल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक करना है, नौ रेशियो सोलह को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसकी लेंथ को थोड़ा सा बड़ा कर देना है जिससे कि हमारी वीडियो आराम से बन सके। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को प्लस वाले आइकन पर जाना है। यहाँ पर पी आई पी का एक ऑप्शन दिखाई देने लगेगा आपको, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको गैलरी में आ जाना है और जो अभी हमने इमेज अपनी फेक ट्वीट करी थी सेव, उसको सिंपली से सेलेक्ट कर लेना है। उसको सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक क्रॉप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपको अपने अनुसार यहाँ पर इसको क्रॉप कर लेना है। सिंपली से इसको क्रॉप कर लेने के बाद यहाँ पर आपको राइट वाले ऑप्शन पर सिंपली से क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद पहले आपको इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इसको सिंपली से एडजस्ट कर लेना है और यहाँ पर आप लोगों को एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिखाई देने लगेगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको लाइटिन या स्क्रीन पर चले जाना है। तो यहाँ पर यहाँ पर मैं मल्टीप्ले पे चले जाता हूँ और राइट वाले ऑप्शन पर सिंपली से क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर अब आप लोगों को क्या करना है, सेकंड वीडियो को ऐड कर लेना है जो अभी हमने इंस्टॉल करी थी। तो यहाँ पर फिर से आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है, वीडियो पर जाना है और सिंपली से उस वाली वीडियो को ऐड कर लेना है।
वीडियो को ऐड कर लेने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली से एक क्रॉप वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको एक इंस्टाग्राम का ऑप्शन दिखाई देने लगेगा, वन रेशियो वन या फोर पॉइंट फाइव रेशियो। तो यहाँ पर किसी भी एक रेशियो को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। फोर पॉइंट फाइव रेशियो को सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पर आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को सिंपली से एडजस्ट कर लेना है। तो सो गाइस यहाँ पर फाइनली से मैंने अपनी वीडियो को ऐड कर लिया है। उसके बाद जहाँ तक हमारी वीडियो की लेंथ है वहीं तक हम अपने इमेज की लेंथ कर देंगे। यहाँ पर आपको स्प्लिट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आगे वाले पार्ट को यहाँ पर सिंपली से डिलीट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर गाइज आपको एक परेशानी देखने को मिल रही होगी कि यहाँ पर साउंड नहीं आ रहा वीडियो में। तो सिंपली से आपको क्या करना होगा, वीडियो पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑडियो का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है और इसकी वॉल्यूम को फुल कर देना है।
शादियों में ताली।
उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को बैक आ जाना है, एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू टू एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। सिंपली से आपकी वीडियो एक्सपोर्ट होने लगेगी। सो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। I hope आज की इस वाली वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा। मज़ा आया तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसी अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।